Hello friends, Madhumita little kitchen में वेलकम. मैं हूं मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ दम आलू का बहुत बढ़िया सा एक रेसिपी। रेसिपी सिंपल है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी होगा। ऐसे दम आलू का रेसिपी वेराइटीज टाइप का बनता है, हर जगह में अलग अलग तरीका से बनता है। आज मैं बनाऊंगी बिल्कुल सिंपल घर का इंग्रेडिएंट से बहुत बढ़िया सा ये दम आलू का रेसिपी। परफेक्ट टेस्ट और परफेक्ट टेक्सचर के साथ मैंने ये वाला रेसिपी शेयर करूंगी। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। ये दम आलू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले रही हूँ, ये देखिए, ये छोटा साइज़ का आलू, मतलब सर्दियों के टाइम में जो कच्चा आलू मिलता है, ये बिल्कुल ही छोटा साइज़ का आलू है।
अगर आपके पास छोटा वाला आलू ना हो तो आप बड़ा वाला आलू भी ले सकते हैं, लेकिन उसमें आलू को काट लेना। अब मैंने इस आलू को कुकर में डाल देती हूँ और कुकर में दो सीटी लगाऊंगी। आलू के साथ मैंने डाल देती हूँ थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा नमक और इसको जस्ट दो सीटी लगाऊंगी। दो सीटी लगाने में परफेक्ट आलू पक जाएगा। जब तक ये आलू पक रहे तब तक मैंने यहाँ पे एक मसाला बनाती हूँ। तो इसके लिए मैंने ले रही दो टमाटर, प्याज, लहसुन और मैं ले रही हूँ थोड़ी सी मतलब आठ दस काजू। आप चाहे तो अदरक वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे अदरक नहीं डाली क्योंकि मैंने सूखा अदरक डालूंगी। डाल दिया एक चम्मच तेल, ज़्यादा नहीं, जस्ट एक चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया। ये जो मसाले ये पकाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन मसाला को पकाए के बनाएंगे तो बहुत बढ़िया सा इसका टेस्ट आएगा। डाल देती हूँ पहले लहसुन, काजू और ये जो प्याज टमाटर था वो भी डाल देती हूँ। अच्छी तरह से इसको पकाऊंगी, मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाएगा। और इस पकाने से क्या होगा, इस मसाला का जो फ्लेवर है बहुत ही मस्त आएगा। दो मिनट तक तो इस मसाला को ये देखिए इस तरीक़ा से मैंने पका रही हूँ। मसाला भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया और ये प्याज व लहसुन वगैरह अच्छी तरह से पक गया। अब मैंने गैस का हीट बंद कर देती हूँ और मसाला को ठंडी होने के बाद ही मिक्सी में पीसूंगी। ये देखिए मिक्सर ग्राइंडर पॉट में डाल दिया और इसी तरीका से बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये देखिए पेस्ट बना लिया। जितना स्मूथ ये पेस्ट बनेगा उतना ही इस रेसिपी परफेक्ट बनेगा। और मैंने यहाँ पे एक दूसरा मसाला बनाती हूँ। थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर और डाल रही हूँ थोड़ी सी तीखी वाली मिर्ची पाउडर। ये मसाले को मैंने पानी में डाल के एक पतला वाला घोल बना के रखूँगी। इसी तरीक़े से अगर ये रेसिपी बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट बनेगा। इसमें क्या होगा, मसाला जलेगा भी नहीं, परफेक्ट कलर आएगा, परफेक्ट टेस्ट भी होगा। ये देखिए इसी तरीक़ा से मैंने मसाला का घोल बना लिया। ये पेस्ट भी मेरा बन गया और ये मसाला भी रेडी हो गया। अब मैंने देखिए यहाँ पे एक पैन लिया और ये जो आलू है मैंने आलू को अच्छी तरह से छिलका निकाल लिया। आलू भी अच्छी तरह से पक गए। ये देखिए आलू का छिलका भी निकाल लिया। इस पैन में मैंने थोड़ी सी एक चम्मच पैन में ऑयल डालती हूँ, ज़्यादा नहीं। ये देखिए एक चम्मच जैसा ऑयल डाल दिया और इस आलू को अच्छी तरह से इसको सेलो फ्राई करेंगे।
एक एक करके आलू डाल देती हूँ। आप चाहे तो इस आलू को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत बढ़िया सा बनेगा। थोड़ी सी नमक डाल दिया और डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर। सेलो फ्राई करने के लिए टाइम थोड़ा सा लगेगा, लेकिन थोड़ी देर तक मतलब दो से ढाई मिनट तक आलू को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। इसमें क्या होगा, आलू का जो फ्लेवर है बहुत ही परफेक्ट आएगा और ये थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो जाएगा। लेकिन डीप फ्राई करने से क्या ज़्यादा ऑयली भी हो जाता है। ये देखिए आलू भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अब मैंने दूसरा कढ़ाई में डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच ऑयल। थोड़ा सा कुछ खड़े मसाला डालेंगे। तेल गरम हो गया। अब मैंने डाल देती हूँ पहले थोड़ी सी जीरा, साबुत जीरा डाल दिया। अब मैंने डालती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी मतलब दो इलायची, थोड़ी सी दालचीनी और दो तीन लौंग। अब मैंने डाल देती हूँ जो मसाला पेस्ट बना के रखी थी, मतलब काजू प्याज लहसुन का, वो वाला पेस्ट डाल दिया। ये जो मसाला है भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन तब तक भुनना है जब तक ये तेल निकाल के नहीं आ रही है। बहुत ही परफेक्ट ही मसाला का टेस्ट आएगा। गैस का हीट मीडियम रख के मैंने इस मसाले को अच्छी तरह से दो से ढाई मिनट तक फ्राई करूँगी। मैंने जो दम आलू का रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इसमें क्या होगा, दही क्रीम कुछ भी नहीं डालूँगी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, ज़्यादा कुछ आपने देखा है, मसाले भी मैंने यूज नहीं कर रही हूँ। ये देखिए बहुत बढ़िया सा मसाला ये भून गया। अब मैंने डाल देती हूँ जो वो घोल बना कर रखी थी मसाला धनिया जीरा पाउडर का, वो भी डाल दिया। बहुत ही परफेक्ट इसका कलर आएगा, लेकिन थोड़ी देर तक और भी इस मसाले को पकाना है, क्योंकि धनिया जीरा पाउडर का वो जो कच्चापन है वो भी हटाना चाहिए, मतलब इसका भी कच्चा फ्लेवर नहीं आना चाहिए। तो इसीलिए इसके साथ इस मसाला को भी और थोड़ी देर तक दो से ढाई मिनट तक पकाऊंगी। ऐसे तो मसाला जो है ऑलरेडी पक चुका है। ये देखिए ऑयल भी निकल के आ गया, अच्छी तरह से मसाला भी फ्राई हो गया। अब मैंने डाल देती हूँ आलू। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि आलू भी ऑलरेडी पक चुका है। पहले बॉयल कर लिया, उसके बाद फ्राई किया, तो इसीलिए आलू भी ऑलरेडी अच्छी तरह से पक गया, मसाला भी अच्छी तरह से भुन गया। अब मैंने डाल देती हूँ पानी। पानी जो यूज़ कर रही हूँ मैंने गर्म पानी डाल दी। गर्म पानी डालने से क्या होगा, इसका जो टेक्सचर है वो परफेक्ट आएगा। अच्छी तरह से मिला लिया। अब मैंने डाल देती हूँ नमक, स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ। यहाँ पे मुझे लग रहा है ये जो ग्रेवी है थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो इसलिए मैंने और एक कप जैसा पानी डाल दिया, क्योंकि ये ग्रेवी ठंडा होने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, तो इसीलिए जितना ज़रूरत होगा ग्रेवी उसी हिसाब से पानी डालिए। अब मैंने ढक के कम से कम दो से ढाई मिनट तक इसको पकाऊंगी।
इस ग्रेवी को ज़्यादा देर तक पकानी, जस्ट दो मिनट ही पकाना है। ऐसे क्या होगा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा ये वाला ग्रेवी। आप देखिए दो मिनट के बाद मैंने दिखाती हूँ, क्योंकि आलू तो ऑलरेडी पक गया है। अगर ज़्यादा देर तक तो इसको पकाएँ तो ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगी। देखिए परफेक्ट टेक्सचर आ गया। लास्ट में मैंने डाल दिया थोड़ी सी कसूरी मेथी। चाहे तो इसमें आप थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा घी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सिंपल रेसिपी शेयर करी तो इसीलिए ज़्यादा कुछ मसाला डालूँगी नहीं। आपका मनपसंद मसाला डाल सकते हैं। ये देखिए बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये dum aloo recipe बन गई। अब मैंने सर्व करके दिखाती हूँ। आलू भी अच्छी तरह से पक गया और ये जो ग्रेवी है, मतलब ग्रेवी का जो टेक्सचर है बहुत ही परफेक्ट है। आप रोटी के साथ खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया सा लगेगा। ये देखिए अब मैंने ऊपर से डाल लिया थोड़ा सा धनिया पत्ता का पाउडर। मैंने घर में थोड़ा सा धनिया पत्ता का पाउडर बना के रखी थी, ऊपर से डाल दिया। आप चाहे तो फ्रेश हरा धनिया भी डाल सकते हैं। ये देखिए देखने में बहुत ही सुंदर लग रही है।
सिंपल घर का नॉर्मल इंग्रेडिएंट से मैंने बढ़िया सा dum aloo recipe शेयर की है। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरे न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। Bye bye.